दोस्तों ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत और स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर कल मैंने आपको एक वीडियो मैग्नेशिया फोस यानी कि बायोकेमिक का एक दर्दों का राजा जिसका नाम है मैग्नेशिया फास्फोरिकम या मैग्नेशिया फोस थ्री एक्स सिक्स एक्स, उसका मैंने वीडियो दिया था। ये कुल बारह सोल्ट हैं बायोकेमिक के। आज मैं फिर बायोकेमिक का एक और सोल्ट जो बहुत ज़बरदस्त है, जिसका नाम है काली फॉस या काली फॉस्फोरिकम, वो भी सिक्स एक्स या दो सौ पोटेंसी। इसके बारे में जानकारी देता हूँ क्योंकि <clears throat> आज की तारीख के अंदर <clears throat> हर आदमी डिप्रेशन के अंदर है, तनाव के अंदर है और डिप्रेशन और तनाव ये हृदय रोग को बढ़ाते हैं और अनिद्रा पैदा करते हैं। अनिद्रा जब पैदा हो जाती है तो आदमी तरह तरह की गोलियाँ खाता है और उन गोलियों को खाने से उसके शरीर के अंदर, पेट के अंदर कब्जी होती है और कब्ज होने से सैकड़ों बीमारियाँ पैदा होती है। तो काली फॉस से डिप्रेशन को दूर करने के लिए और अनिद्रा को भगाने के लिए एक बेहतरीन विकल्प है। और सबसे बड़ी बात है कि इससे शांत नींद आती है, दिमाग बिल्कुल शांत रहता है, मन एकदम स्थिर रहता है, गलत निर्णय लेने की इच्छा नहीं होती, अच्छी सोच होती है इसको लेने से और इसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं। ये ऐसा नहीं है कि आपने रात में दो गोली अंग्रेजी गोली की तरह गटकाई पंद्रह मिनट में नींद आ गई, ये ऐसे नींद नहीं लाती। ये आप जब इसको शुरू करेंगे तो पाँच सात दिन बाद आपको स्वतः ही नींद आपको लगेगा कि मेरे को अब नींद अच्छी आने लग गई है और आप इसको लेते रहिए। हाँ, तो मैं इसको आपको बताता हूँ। विभिन्न रोगों के आधार पर कालीफास का प्रयोग। इसके रोगी के <clears throat> देखो मानसिक जो लक्षण होते हैं कि दूसरे आदमी से बात करने का मन नहीं करता, थोड़ी सी मेहनत करते ही थक जाना, स्त्रियों में स्त्रिया रोग हो जाना, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन हो जाना, हर समय डरते से रहना, दूसरे रोगों से शर्माना, याददाश्त कमज़ोर हो जाना, रात को सोने पर नींद का ना आना जैसे लक्षण पर रोगी को कालीफोस देने से लाभ मिलता है। सिर के जो इसके लक्षण हैं, सिर के पिछले हिस्से में दर्द होना, लेटने के बाद बैठे बैठे अचानक खड़े होने पर ऊपर की ओर देखने से सिर का घूमना, इसको ध्यान से सुनो, ये कमजोरी की वजह से होता है। बैठे बैठे अचानक खड़े होकर ऊपर की ओर देखते ही जरा सा चक्कर आना, हाँ, इसकी एक खास दवा है। पढ़ाई करते समय होने वाला सिर का दर्द, सिर में दर्द होने के साथ साथ आमाशय के अंदर अजीब सी हलचल होना, आमाशय का खाली सा लगना आदि लक्षणों पे कालीफास का प्रयोग करना चाहिए। आँखों के लक्षणों में आँखों की रोशनी कम होना, डिप्थीरिया रोग के बाद थकान होने से पलकों का नीचे की ओर लटकना, आँखों की रोशनी कम होने के साथ दिमाग का कमजोर होना, आँखों में ऐसा महसूस होना जैसे कुछ गिर गया हो। यदि आँखों के रोग के लक्षणों में रोगी को कालीफोस देने से लाभ मिलता है। नाक से संबंधित लक्षणों में नाक के अंदर किसी तरह का रोग होने के कारण बदबू का आना, नाक से स्राव का बदबू के साथ आना, ऐसे लक्षणों में कालीफोस देना चाहिए। मुंह के लक्षण, सांस में बदबू आना, जीभ पर मेले रंग की परत जमना, दांतों में दर्द होने के साथ साथ मसूड़ों से खून का आना, दांतों पर लाल रंग की मेल का जमना, मसूड़ों पर बहुत ज़्यादा कोमल और पीछे की ओर हटना आदि लक्षणों में कालीफोस लाभ करती है। चेहरे के रंग का नीला होना, चेहरे का पिचक जाने के साथ साथ आंखों का घस जाना, चेहरे के दाईं ओर स्नायु का दर्द होना जैसे लक्षणों में रोगी को काली फास्फोरिकम देना चाहिए। आमाशय, रोगी को बार बार भूख लगना, भोजन करने के बाद भी दोबारा भूख का लग जाना, पेट के फूल जाने के कारण पेट में दर्द होना, आमाशय का बिल्कुल खाली सा महसूस होना, आमाशय में किसी तरह का घाव हो जाना आदि आमाशय रोग के लक्षणों में रोगी को कालीफोस देना चाहिए। पेट में सूजन आना, दस्त होना, मल क्रिया के समय मल में से गंदी बदबू का आना, किसी तरह से डर जाने के कारण दस्त हो जाना, भोजन करते समय दस्त आना, मल के साथ खून का आना, हैजा होना आदि लक्षणों में कालीफोस लाभ करती है। स्त्रियों की बीमारियों में मासिक धर्म का समय से काफ़ी दिनों के पहले आना, स्राव का बहुत ही कम मात्रा में आना, मासिक स्राव के बाद यौन उत्तेजना का तेज होना, जनन इंद्रिय तथा गर्भाशय में बहुत तेजी से होने वाली जलन, रोगी स्त्री का बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाना, चेहरा पीला हो जाना, बात बात पर रोने लगना, स्राव का ज़्यादा मात्रा में गहरे लाल रंग का पतले रूप में बदबू के साथ आना, दुर्बल और निष्फल प्रसव वेदनाएं आदि लक्षणों में रोगी को कालीफास देना चाहिए। पुरुष संबंधी लक्षण, फिर वही दिल लाया हूँ, ये तो आ ही जाता ना। हाँ, हम्म।
रात को सोते समय अपने आप ही वीर्य का निकल जाना, संभोग क्रिया में सफल न होना, संभोग करने के बाद शरीर में कमजोरी सी महसूस होना जैसे लक्षणों में कालीफॉस देने से आराम मिलता है। पेशाब के लक्षणों के अंदर पेशाब करते समय पेशाब के साथ खून का आना, पेशाब आते समय थोड़ी देर तक रोकना भी मुश्किल हो जाना, पेशाब का रंग बहुत पीला होना, बार बार पेशाब का आना आदि लक्षणों में रोगी को कालीफॉस देने से आराम मिलता है। श्वास थोड़ा सा ऊपर जाने पर ही सांस चढ़ जाना, सांस फूल जाना, खांसी के साथ पीले रंग का बलगम निकलना, दमे का रोग होना, थोड़ा सा खाना खाते ही सांस का रोग बढ़ जाना जैसे सांस के रोग के लक्षणों में कालीफास देने से आराम मिलता है। बुखार के लक्षणों में किसी के शरीर का तापमान साधारण अवस्था में भी कम हो जाने जैसे बुखार के लक्षणों में रोगी को काली फास्फोरिकम औषधि देने से लाभ मिलता है। बाहरी अंग में रोगी के कमर और जनन इंद्रियों में पक्षघाती खंजता, मेहनत करने से रोग का बढ़ जाना, दर्द के साथ निराशा और उसके बाद में थकान सी महसूस होना जैसे लक्षणों के आधार पर काली फास्फोरिकम देना चाहिए। इसके रोगी की रोग भोजन करने से, सर्दी लगने से और सुबह के समय रोग के लक्षण बढ़ते हैं और आराम इसके रोगी को मिलता है। गर्मी से रोग में तकलीफ में आराम मिलना। इसकी तुलना कास्टिकम, आर्सेनिक, लेकेसिस, जेल्सीमियम के साथ कर सकते हैं। किसी भी रोगी को उसके रोग के लक्षण के आधार पर काली फास्फोरिकम थ्री एक्स से बारह एक्स देने से लाभ मिलता है। कुछ मामलों में रोगी के लक्षणों को देखकर काली फॉस ऊंची शक्तियों में भी रोगी को दे सकते हैं। ये हुआ बात। अब मैं आपको बताता हूँ कि जिनको डिप्रेशन है, जिनको अनिद्रा है, उनको मैं एक ये बताता हूँ। कालीफोस 200 पोटेंसी, जर्मनी की हो या असबेल की हो, कोई की भी हो, कालीफोस 200 पोटेंसी और काफिया 200 पोटेंसी। कालीफोस मैं इसको पीछे भी लिख दूंगा, कालीफोस 200 पोटेंसी, काफिया 200 पोटेंसी और पेसीफ्लोरा मदर टिंचर 50 ड्रॉप, इनको रात को सोते वक्त मिला के आधे कप के अंदर थोड़ा पानी डाल के और पी के सो जाएं तो आपको शांत नींद आएगी। आपके दिमाग के अंदर जो उथल पुथल हो रही है वो सब की सब हटेगी और धीरे धीरे आपकी नींद की गोली छूट जाएगी। अगर आप नींद की गोली ले भी रहे हैं तो भी आप इसको लेंगे तो आप अपने आप ही धीरे धीरे छोड़ देंगे और दिन भर आप तरोताज़ा रहेंगे। ये नुस्खा मैं पीछे डिस्क्रिप्शन में लिख देता हूँ, आप पीछे की साइड में ज़रूर पढ़ना। आज मैंने आपको बायोकेमिक की बहुत बढ़िया दवा ये कालीफोस, जो कि शरीर के मानसिक रोग, शरीर के और कई बीमारियाँ, विशेष करके चिंता, फिक्र और तनाव से ही सारी बीमारियों का जन्म होता है, उन सब का ये नाश करने के लिए अकेला काली फॉस बहुत बेहतरीन है। इसकी तुलना आयुर्वेदिक के ब्राह्मी और शंखपुष्पी और मालकांगनी से की जा सकती है।